नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की उदया तिथि अष्टमी और शुक्रवार का दिन है। अष्टमी तिथि आज सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद नौवीं तिथि लग जाएगी। आज सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक स्थायी जयद योग रहेगा। आज साथ ही आज पूरा दिन पार करके भोर चार बजकर उनचास मिनट तक पूरा भाद्रपद नक्षत्र रहेगा। आज शीतला अष्टमी व्रत है। इसके अलावा आज बुध वृष राशि में प्रवेश करेंगे। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और सामुद्रिक शास्त्र की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष के गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग दो जून की सुबह पाँच बजकर दस मिनट से देर रात एक बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग दो जून की देर रात एक बजकर इकतालीस मिनट से सुबह पाँच बजकर दस मिनट तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि एक जून की सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट से सुबह दस बजकर छप्पन मिनट तक और एक बार फिर दोपहर एक बजकर चौदह मिनट से दोपहर बाद तीन बजकर दस मिनट तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। आज यह मुहूर्त अगले महीने तेरह जून की सुबह पाँच बजकर चौंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त छह जून की रात आठ बजकर सोलह मिनट से रात ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगा।
किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त छह जून की शाम छह बजकर सैंतीस मिनट से रात बारह बजकर एक मिनट तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने दो जून की देर रात एक बजकर चालीस मिनट से देर रात दो बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त अगले महीने सात जून की शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट से शाम पाँच बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज दोपहर एक बजकर पचपन मिनट पर अशुभ समय रहेगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन मिथुन, धनु, कुंभ और मीन राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के बारह मिनट पहले और बारह मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा सुबह दस बजकर पैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक। मुंबई सुबह दस बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक। चंडीगढ़ सुबह दस बजकर पैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर बीस मिनट तक। लखनऊ सुबह दस बजकर इक्कीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चार मिनट तक। भोपाल सुबह दस बजकर छत्तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट तक। कोलकाता सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट से दोपहर पहले ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट तक। अहमदाबाद सुबह दस बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज सुबह दस बजकर तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छः मिनट तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है उत्तर पश्चिम। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की। मेष राशि वालों, आज आपका दिन फेवरेबल रहेगा। अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए आपको नए अवसर मिलेंगे। किसी को उधार दिया हुआ पैसा आज आपको अचानक वापस मिल सकता है। व्यापार में किसी व्यक्ति से फायदा मिलने की उम्मीद बढ़ेगी। भाई बहनों से आपको सहयोग मिलेगा। पहले शुरू किए गए ज़्यादातर काम आज पूरे होंगे।
रिश्तों में हो रही गलतफहमियां आज खत्म होंगी, जिससे आपके रिश्ते में मिठास बढ़ेगी। साथ ही आज धन लाभ के नए अवसर मिलेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है सिक्स। वृष राशि वालों, आज आपका दिन आपके लिए अनुकूल रहेगा। आपकी योजनाओं के अनुसार सभी काम होने से आपका मन काम में लगा रहेगा। सामाजिक कामों में आपकी रुचि बढ़ सकती है। आपको जीवन साथी से काम में पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। व्यापार में साझेदारी से आपको लाभ हो सकता है। आप चीज़ों को बेहतर ढंग से समझने की कोशिश करेंगे। संतान की ओर से सुख मिल सकता है। कोई गोपनीय बात आपको पता चल सकती है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है आठ। मिथुन राशि वालों, आज आपका दिन अच्छे मूड से शुरू होने वाला है। कुछ दिनों से चल रही किसी दोस्त से अनबन आज खत्म होगी। राजनीति व सामाजिक कार्यों से जुड़े लोगों के लिए दिन फेवरेबल रहेगा। महिलाओं के लिए दिन शानदार रहेगा। बिजनेसमैन आज कोई जरूरी मीटिंग अटेंड कर सकते हैं। आज किसी स्वास्थ्य संबंधी समस्या से आपको राहत मिलेगी। कुल मिलाकर आज आपका दिन बेहतरीन रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है नाइन। कर्क राशि वालों, आज आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा। इस राशि के स्टूडेंट्स का दिन राहत भरा होगा। नया शेड्यूल बनाने का भी विचार कर सकते हैं। आज ऑफिस में फ़ोन का इस्तेमाल कम से कम करेंगे और अपने काम पर पूरा फोकस करेंगे। पैसों के मामले में लोगों पर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा करने से बचना चाहिए। आज जीवन साथी के साथ किसी धार्मिक स्थल की यात्रा करने की का प्लान कर सकते हैं। अगर आपको कोई समस्या है तो जल्द ही उसका समाधान आपको मिल जाएगा। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है सिक्स। सिंह राशि वालों, आज आपका दिन बेहतर रहेगा। आपकी पहले से चली आ रही समस्याओं का समाधान मिलेगा, जिससे आपका मन प्रसन्न होगा। परिवार में धार्मिक अनुष्ठान की योजना बन सकती है। आप अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए कुछ अच्छे बदलाव करने की कोशिश करेंगे। आपके व्यवहार में अच्छे बदलाव आने से आपके कुछ नए दोस्त बन सकते हैं। लवमेट आज एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करेंगे, जिससे रिश्ते में मधुरता आएगी। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रे और लकी नंबर है चार। कन्या राशि वालों, आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। आज आपको किस्मत का साथ मिलने से कार्यों को पूरा करने में आप सफल होंगे। ऑफिस में किसी काम को लेकर विचार विमर्श करना पड़ सकता है। इस राशि के जो लोग मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं उनके लिए आज का दिन बेहद खास है। जीवन में चल रही सभी परेशानियां जल्दी ही दूर हो जाएंगी। इस राशि की जो महिलाएं बिजनेस स्टार्ट करना चाहती हैं उनके लिए आज अच्छे योग बन रहे हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है पाँच।
तुला राशि वालों, आज आपका दिन उत्साह से भरा रहने वाला है। आज बिजनेस में आपको बड़ा धन लाभ होगा। शत्रु पक्ष आज आपसे दूरियां बनाकर रखेंगे। राइटर्स आज कोई नई स्टोरी लिख सकते हैं जिसे लोगों द्वारा खूब पसंद किया जाएगा। परिवार में नए सदस्य के जुड़ने से सभी लोग बहुत खुश होंगे। इस राशि के जो लोग पेंटिंग्स बनाने का काम करते हैं उनकी कोई पेंटिंग बड़े एग्जीबिशन में लगाई जा सकती है, जहां लोगों द्वारा खूब सराहना मिलेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है एक। वृश्चिक राशि वालों, आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। अगर किसी बिजनेस ट्रिप के लिए आप बाहर जा रहे हैं तो घर के बड़े बुजुर्ग का आशीर्वाद लेकर जाएं, आपका काम सफल होगा। आज आपके जीवन साथी को तरक्की का अच्छा अवसर मिलेगा। कुरियर का बिजनेस कर रहे कारोबारियों को आज फायदा होगा। मेहनत और लगन देखकर आज आपके जूनियर आपसे कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे। आपको तली भुनी चीज़ों को खाने से बचना चाहिए, इससे आप स्वास्थ्य समस्या से दूर रहेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है सेवन। धनु राशि वालों, आज आपका दिन उत्तम रहने वाला है। आज आप अपने मन की बात किसी खास मित्र से शेयर करेंगे। परिवार वालों के साथ बाहर मूवी का प्लान बन सकता है। दोस्त की बर्थडे पार्टी में जाएंगे, जहां बाकी दोस्तों के साथ एंजॉय करने का मौका मिलेगा। कोई नई स्किल सीख सकते हैं जिसका लाभ आपको भविष्य में जरूर मिलेगा। आज आप आर्थिक मामले में किसी एक्सपर्ट से सलाह लेंगे, ये सलाह मददगार साबित होगी। ऑफिस में रुके हुए काम को समय से पूरा कर लेंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है सैफरॉन और लकी नंबर है सेवन। मकर राशि वालों, आज आपका दिन मिला जुला रहेगा। एकाग्र मन से किया गया काम लाभदायक साबित होगा। लवमेट के लिए आज का दिन बढ़िया है। साथ ही किसी अच्छे रेस्टोरेंट में भी जा सकते हैं। किसी जिम्मेदारी को अनदेखा करने से आपको बचना चाहिए। आपकी सेहत ठीक ठाक रहेगी। आप कम से कम समय में काम निपटाने की कोशिश करेंगे। आप अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएंगे। जो लोग रियल एस्टेट का बिजनेस कर रहे हैं वो लोग नया हाउसिंग प्रोजेक्ट लॉन्च कर सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है दो। कुंभ राशि वालों, आज आपका दिन पहले के अपेक्षा अच्छा रहेगा। आप परिवार वालों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। साथ ही जीवन साथी के साथ आपकी लंबी बातचीत हो सकती है। इससे आपके रिश्ते बेहतर होंगे। दोस्तों के साथ घर पर ही मूवी देखने की प्लानिंग कर सकते हैं। किसी खास काम में आपको सफलता मिलेगी। साथ ही साथ आपके मन में नए नए विचार आ सकते हैं। आज आपको माता पिता का मार्गदर्शन मिलता रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है दो।
मीन राशि वालों, आज आपका दिन नई उमंगों के साथ शुरू होने वाला है। आपका अच्छा व्यवहार समाज में अलग पहचान बनाने में मदद करेगा। घर पर डेकोरेशन का काम करवा सकते हैं। कॉन्ट्रैक्टर्स के लिए आज का दिन धन लाभ देने वाला है। आज अपने डेली रूटीन में कुछ बदलाव कर सकते हैं। किसी काम को करने का नया तरीका बिजनेस में फायदा कराएगा। राजनीति में आपके अच्छे कार्यों की तारीफ होगी। पारिवारिक माहौल शानदार रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है सिक्स। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो आज बड़ी बहन से आशीर्वाद लें, और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज घर में घी का दीपक जलाएं तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। moolank एक वालों, आज आपकी तरक्की से परिवार वालों का मन प्रसन्न रहेगा। moolank दो, आज ऑफिस में कोई नया कलीग ज्वाइन करेगा जिससे आप प्रभावित होंगे। moolank तीन, छात्रों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा, पढ़ाई में मन लगेगा। moolank चार, आज किसी फैसले में आपका निर्णय अंतिम निर्णय साबित होगा, लोग आपकी बात मानेंगे। moolank पाँच, आज आप किसी बात को सोचकर मन ही मन खुश होंगे, करियर को बेहतर बनाने की योजना बनाएंगे। moolank छः, दाम्पत्य जीवन में चल रही अनबन खत्म होगी, जीवन साथी खुश होने की वजह देंगे। moolank सात, आज कोई दोस्त सरप्राइज देगा जो आपको बहुत पसंद आएगा, साथ में लंच करेंगे। moolank आठ, आज धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी, परिवार के साथ कार्यक्रम में शामिल होंगे। moolank नौ, बड़ों की सलाह आपका काम सलाह से आपका काम आसानी से पूरा हो जाएगा, काम का बोझ कम होने से मानसिक शांति मिलेगी। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज हम बात करेंगे बिजली के तारों के बारे में। घर हो या ऑफिस, हर जगह बिजली या पानी, बिजली से जुड़ी चीज़ों के तार रहते हैं। लेकिन यहाँ मुद्दा ये है कि घर या ऑफिस में लोग बिजली की चीज़ों के इस्तेमाल के बाद उनके तारों को कई बार ऐसे ही छोड़ देते हैं, जैसे मोबाइल का चार्जर। आपने देखा होगा कि लोगों के घरों में मोबाइल चार्जर यूं ही स्विच में लगे रहते हैं। मोबाइल फ़ोन चार्ज होने के बाद लोग अपना मोबाइल तो उसमें से निकाल लेते हैं, लेकिन चार्जर को तय करके रखना भूल जाते हैं या ये उनकी आदत में शामिल हो जाता है। इसी तरह से बहुत से उदाहरण होंगे जो हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार ये तरीका बिल्कुल ठीक नहीं है। इससे नेगेटिविटी फैलती है और परिवार के सदस्य स्वभाव से चिड़चिड़े होते हैं। अतः किसी भी प्रकार के बिजली उपकरण के तार को यूज़ करने के बाद यूं ही खुला नहीं छोड़ना चाहिए। इसके बजाय उन्हें अच्छे तरीके से फोल्ड करके एक जगह संभाल कर रखना चाहिए। इसी प्रकार अगर किसी बिजली उपकरण का तार ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा है तो उसे रबड़ या धागे की सहायता से बांध देना चाहिए और किसी ज़रूरत और जितनी ज़रूरत हो बस उतना ही तार खुला रहने देना चाहिए।
वास्तुशास्त्र में इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रख के आप अपने घर और ऑफिस को नेगेटिविटी से बचा सकते हैं। वास्तुशास्त्र में ये थी चर्चा बिजली के तारों के बारे में। उम्मीद है कि आप इस vastu टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे। और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की उदया तिथि अष्टमी और शुक्रवार का दिन है। अष्टमी तिथि आज सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद नवमी तिथि लग जाएगी। आज श्री शीतला अष्टमी व्रत है। आज माता शीतला की उपासना का दिन है। आज के दिन देवी माँ की विधि पूर्वक पूजा करके उन्हें बासी भोजन का भोग लगाने की परंपरा है। साथ ही खुद भी प्रसाद के रूप में बासी भोजन का सेवन करना चाहिए और देवी माँ का आशीर्वाद लेना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से व्यक्ति हृष्ट पुष्ट बना रहता है, उसे किसी तरह के स्वास्थ्य संबंधी समस्या या किसी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है। आप जानते ही हैं कि माता शीतला स्वच्छता की देवी हैं। She is goddess of hygiene. ये हमें पर्यावरण को साफ सुथरा रखने की प्रेरणा देती हैं। अतः आज के दिन अपने आसपास साफ सफाई का पूरा ख्याल रखना चाहिए और संभव हो तो कोई एक पौधा भी अवश्य लगाना चाहिए। इससे पर्यावरण में और आपके परिवार में भी शुद्धता बनी रहती है। तो ये थी चर्चा आज मनाई जाने वाली शीतला अष्टमी की। और अब बात करते हैं आज पड़ने वाले योग और नक्षत्र की। आज सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक स्थायी जयद योग रहेगा। अगर किसी ने आपके ऊपर आरोप लगा दिया हो, ऑफिस से कोई नोटिस मिल गया हो या किसी ने आपके ऊपर झूठा मुकदमा कर दिया हो, तो स्थायी जयद योग के दौरान जवाब देना ठीक रहता है। या ये कह लें कि इस योग के दौरान जवाब देने से आपकी बात सुनी जाएगी और आपको न्याय भी मिलेगा। साथ ही आज पूरा दिन पार करके भोर चार बजकर उनचास मिनट तक पूरा भाद्रपद नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित सत्ताईस नक्षत्रों में से पूरा भाद्रपद पच्चीसवां नक्षत्र है। पूरा भाद्रपद नक्षत्र के स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं। अतः पूरा भाद्रपद नक्षत्र में जन्मे लोगों पर देवगुरु की कृपा बनी रहती है। बारह राशियों में से पूरा भाद्रपद नक्षत्र के पहले तीन चरण कुंभ राशि में और आखिरी एक चरण मीन राशि में आता है। यानी कुंभ और मीन राशियों पर और उनके जातकों पर पूरा भाद्रपद का विशेष रूप से प्रभाव रहता है। वनस्पतियों में पूरा भाद्रपद नक्षत्र का संबंध आम के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म पूरा भाद्रपद नक्षत्र में हुआ है उन लोगों को पूरा भाद्रपद नक्षत्र के दौरान आम के पेड़ की पूजा करनी चाहिए और उसको प्रणाम करना चाहिए। साथ ही इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि पूरा भाद्रपद नक्षत्र में जन्मे लोगों को कभी भी आम से बनी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। इसके अलावा आपको याद दिला दूं कि पूरा भाद्रपद एक पंचक नक्षत्र है। धनिष्ठा से लेकर रेवती तक के पांच नक्षत्रों को पंचक नक्षत्र कहा जाता है।
पंचक की श्रेणी में पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र तीसरा पंचक है, इसलिए आज पंचक है। पंचक के दौरान घर में लकड़ी का कार्य या घर में वुड वर्क नहीं कराना चाहिए और न ही लकड़ी इकट्ठी करनी चाहिए। अगर आप यह कार्य इस समय करेंगे तो ये अच्छा नहीं माना जाता। अतः दो जून की देर रात एक बजकर इकतालीस मिनट तक आपको इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो ये थी चर्चा स्थायी जय योग, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र और पंचक की। और अब बात करते हैं बुध के वृष राशि में प्रवेश की। आज दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट पर बुध वृष राशि में प्रवेश करेंगे और चौदह जून की रात ग्यारह बजकर छह मिनट तक वृष राशि में ही गोचर करते रहेंगे। उसके बाद मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बुध ज्योतिष विद्या, शिल्प, कंप्यूटर, वाणिज्य दशम स्थान के कारक हैं। ये बुद्धि और वाणी के देवता हैं। इनका सीधा प्रभाव दिमाग से मेहनत करने वाले कार्यों और वाणी से संबंधित कार्यों पर पड़ता है और शरीर में मुख्य रूप से गले और कंधों पर बुध का प्रभाव रहता है। लिहाजा चौदह जून तक विभिन्न राशि वालों के जीवन में बुध की इन सब स्थितियों का क्या और किस प्रकार प्रभाव होगा, बुध आपकी जन्मपत्रिका में किस स्थान पर गोचर करेंगे, बुध के वृष राशि में इस गोचर के शुभ फल प्राप्त करने के लिए और अशुभ फलों से बचने के लिए आपको क्या उपाय करने चाहिए, अब हम इस सब की चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि वालों, बुध आपके दूसरे स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के दूसरे स्थान का संबंध हमारे धन तथा स्वभाव से है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपकी बौद्धिक क्षमता अच्छी रहेगी। आपको मेहनत के बल पर धन लाभ होगा। आपका बिजनेस अच्छा रहेगा। आप अपनी वाणी से अपने सारे कामों को बनाने में सफल रहेंगे। साथ ही आपकी कलम आपकी ताकत बनी रहेगी। लिहाजा चौदह जून तक बुध की शुभ स्थिति सुनिश्चित करने के लिए आपको चांदी की कोई चीज धारण करनी चाहिए। वृष राशि वालों, बुध आपके पहले स्थान यानी लग्न स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका में लग्न यानी पहले स्थान का संबंध हमारे शरीर तथा मुख से है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से चौदह जून तक आपको राजा के समान सुख प्राप्त होगा। आपको हर तरह के भौतिक सुख साधन मिलेंगे। इस राशि की महिलाओं की स्थिति भी बेहतर रहेगी। साथ ही आपकी संतान को न्यायालय से लाभ होगा। लिहाजा बुध के शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए हरे रंग की वस्तुओं को उपयोग में लाने से बचें। इसके बजाय आपको हरे रंग की चीज़ों का दान करना चाहिए। मिथुन राशि वालों, बुध आपके बारहवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के बारहवें स्थान का संबंध आपके व्यय तथा शय्या सुख से है।
बुध के इस गोचर के प्रभाव से समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपको अपनी मेहनत के अनुसार धन लाभ होगा। परिवार में सबके साथ रिश्ते अच्छे बने रहेंगे। अगर इस दौरान आप अपने खर्चों पर कंट्रोल करेंगे तो आपकी आर्थिक स्थिति भी ठीक बनी रहेगी। अतः अपनी आर्थिक स्थिति को ठीक बनाए रखने के लिए मंदिर में मिट्टी का घड़ा दान करें। कर्क राशि वालों, बुध आपके ग्यारहवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के ग्यारहवें स्थान का संबंध हमारी आय तथा इच्छाओं की पूर्ति से होता है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से अपनी आमदनी में बढ़ोतरी करने के लिए आपको अपनी कोशिश जारी रखनी चाहिए। साथ ही व्यर्थ की चीज़ों पर पैसे खर्च करने से आपको बचना चाहिए। साथ ही चौदह जून तक बुध के शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए मां दुर्गा को हरे रंग का दुपट्टा चढ़ाएं। सिंह राशि वालों, बुध आपके दसवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के दसवें स्थान का संबंध हमारे करियर, राज्य तथा पिता से होता है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से मेहनत के बल पर आपको करियर में सफलता मिलेगी। इस दौरान पिता की उन्नति में कुछ रुकावट आ सकती है। आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए और बुध के अशुभ फलों से बचने के लिए आपको दुर्गा कवच का पाठ करना चाहिए। कन्या राशि वालों, बुध आपके नवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के नवें स्थान का संबंध हमारे भाग्य से होता है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से जीवन में भाग्य का साथ बना रहेगा। इस दौरान आपका स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा। धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। साथ ही आपकी तिजोरियां धन से भर जाएंगी। लिहाजा चौदह जून तक बुध के शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए अपनी बहन या बुआ को हरे रंग की कोई चीज गिफ्ट करें। तुला राशि वालों, बुध आपके आठवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के आठवें स्थान का संबंध हमारी आयु से है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपको अपने काम पूरे करने के लिए अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। चौदह जून तक आपको अपनी सेहत का खास ख्याल रखना चाहिए। साथ ही अपनी माता और अपनी संतान की सेहत का भी ख्याल बनाए रखें। लिहाजा चौदह जून तक बुध के अशुभ फलों से बचने के लिए मिट्टी के बर्तन में थोड़ा सा शहद भरकर उसे ढक कर घर से दूर कहीं वीराने में दबा दें। वृश्चिक राशि वालों, बुध आपके सातवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के सातवें स्थान का संबंध हमारे जीवन साथी से है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से जीवन साथी का सहयोग पाने के लिए आपको थोड़ी कोशिश करनी पड़ेगी। आपकी कलम की ताकत बड़े से बड़े शत्रु को भी परास्त करने का काम करेगी। इसके अलावा कोर्ट कचहरी के मामले में भी सब कुछ आपके पक्ष में रहेगा। लिहाजा चौदह जून तक इन सब चीज़ों का लाभ पाने के लिए आपको मंदिर में भिगोए हुए हरे मूंग का दान करना चाहिए। धनु राशि वालों, बुध आपके छठे स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के छठे स्थान का संबंध हमारे मित्र, शत्रु तथा स्वास्थ्य से है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपके फ्रेंड सर्कल में कुछ नए लोग शामिल हो सकते हैं। शिक्षा, लेखन और कृषि क्षेत्र से संबंधित लोगों को इस दौरान लाभ के कई सारे मौके मिलेंगे। आपको बस उन मौकों को सही समय पर पहचानने की जरूरत है। लिहाजा चौदह जून तक लाभ के अवसर प्राप्त करने के लिए कोई भी शुभ कार्य करने से पहले किसी छोटी कन्या का आशीर्वाद जरूर लें। मकर राशि वालों, बुध आपके पांचवें स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के पांचवें स्थान का संबंध हमारी संतान, हमारी बुद्धि, विवेक और रोमांस से है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपको विद्या का लाभ पाने में अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। साथ ही संतान का सुख पाने के लिए आपको कोशिशें करनी पड़ेंगी। इसके अलावा चौदह जून तक आपको अपने पिता के स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल रखना चाहिए। साथ ही बुध के शुभ फल प्राप्त करने के लिए गाय को हरा चारा खिलाएं। कुंभ राशि वालों, बुध आपके चौथे स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के चौथे स्थान का संबंध हमारे भवन, भूमि, वाहन और माता से है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से जीवन में माता पिता का सुख मिलता रहेगा। धन के साथ ही आपकी आयु में भी बढ़ोतरी होगी। सरकारी कार्यों में आपको लाभ मिलेगा। आपकी उन्नति सुनिश्चित होगी। इस दौरान आप धैर्यवान बने रहेंगे। अतः चौदह जून तक बुध की शुभ स्थिति सुनिश्चित करने के लिए चौदह जून तक बुध के मंत्र का जप करें। मंत्र है ओम ब्रांग ब्रींग ब्रौं सह बुधाय नमः। मीन राशि वालों, बुध आपके तीसरे स्थान पर गोचर करेंगे। जन्मपत्रिका के तीसरे स्थान का संबंध हमारे पराक्रम, भाई बहन तथा यश से है। बुध के इस गोचर के प्रभाव से भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते बेहतर होंगे। आपको अपने कार्यों में भाई बहनों का पूरा सहयोग मिलेगा। इस बीच आप दूसरों के सामने अपनी बातों को अच्छी तरह से रख पाएंगे। इस दौरान आपको अपनी मेहनत का उचित फल प्राप्त होगा। लिहाजा चौदह जून तक बुध के शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए सुबह उठकर फिटकरी से अपने दांत साफ करें। तो ये सारी चर्चा थी आज पढ़ने वाले स्थायी जयद योग, पूरा भाद्रपद नक्षत्र, पंचक और श्री शीतलाष्टमी की। साथ ही हमने बुध के वृष राशि में प्रवेश करने और गोचर करने के बारे में भी चर्चा की है। बुध के वृष राशि में प्रवेश करने से बाकी राशि वाले लोगों पर क्या असर होगा, बुध आपके किस स्थान पर गोचर करेंगे और उस स्थिति में आपको क्या उपाय करने चाहिए, हमने इसके बारे में चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इस चर्चा का लाभ जरूर उठाएंगे।
और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ए बी सी डी ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आज आप अपने मित्र की बर्थडे पार्टी को अटेंड करेंगे, जहां आपकी मुलाकात अन्य मित्रों से होगी। बी, आज ऑफिस में सहकर्मियों की मदद मिलेगी, जिससे कोई जरूरी कार्य तय समय में पूरा हो जाएगा। सी, आपको घर में कोई बड़ी खुशखबरी मिलेगी, जिससे परिवार में उत्साह का माहौल बनेगा। डी, सॉफ्टवेयर कंपनी से जुड़े लोगों को बड़े प्रोजेक्ट पर काम करने का मौका मिलेगा। ई, आज आप आत्मनिर्भर होकर अपने फैसले पर अमल करेंगे, दूसरों की बातों पर ज़्यादा विश्वास नहीं करेंगे। एफ, आज आप जीवन साथी के साथ शॉपिंग करने जाएंगे, अपनी पसंद की चीज़ खरीदेंगे। जी, आपके दोस्त आज किसी काम में आपकी मदद मांगेंगे, आप उनको निराश नहीं करेंगे। एच, आज परिवार में सदस्यों के साथ रिश्तों में सुधार होगा, जिससे पारिवारिक माहौल शांतिपूर्ण बना रहेगा। आई, स्टेशनरी का काम कर रहे लोगों की अच्छी सेल होगी, लेकिन ज़्यादा वर्क भी करना होगा। जे, इंजीनियर्स आज नए प्रोजेक्ट की शुरुआत करेंगे, आगे उन्हें दूसरा प्रोजेक्ट भी मिल सकता है। के, शिक्षकों का दिन बढ़िया रहेगा, छात्रों को नए टॉपिक को समझाने के लिए उत्सुक रहेंगे। एल, घुटने की समस्या से परेशान लोगों को आज अच्छे डॉक्टर की सलाह मिलेगी। एम, बिजनेस में आपकी मुलाकात नए लोगों से होगी, उनसे बिजनेस करने की जानकारी मिलेगी। एन, आज आप जीवन साथी के साथ धार्मिक स्थल पर जाने का प्लान बनाएंगे। ओ, आज आप किसी उलझन में रहेंगे, लेकिन किसी दोस्त से बात करके सब ठीक कर लेंगे। पी, आज आपसे ऑनलाइन नए कस्टमर जुड़ेंगे, आपका कारोबार खूब बढ़ेगा। क्यू, लवमेट में हो रही गलतफहमियां आज खत्म हो जाएंगी, आपका रिश्ता मजबूत बनेगा। आर, राजनीति से जुड़े लोग आज किसी सभा को संबोधित करेंगे, जनमानस में नई उमंग देखने को मिलेगी। एस, अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपको जल्द ही सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। टी, मोबाइल एक्सेसरीज का कारोबार कर रहे लोगों को रोज की अपेक्षा अधिक लाभ होगा। यू, आज ऑफिस में अपना काम पूरा करने में व्यस्त रहेंगे, काम ज़्यादा होने की वजह से घर देर से पहुंचेंगे।
वी, दाम्पत्य जीवन की नोकझोंक खत्म होगी, आपके रिश्ते में मिठास बढ़ेगी। डब्ल्यू, मेडिकल के छात्रों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, सीनियर डॉक्टर से कुछ नया सीखेंगे। एक्स, आज रास्ते में जाते समय किसी दोस्त से मुलाकात होगी जिसके साथ आप थोड़ा समय बिताएंगे। वाई, विद्यार्थी वर्ग अपने पुराने चैप्टर का अध्ययन करते रहेंगे जिससे उन्हें पढ़ाई में सरलता होगी। जेड, आज आपकी अचानक यात्रा हो सकती है, ये यात्रा आपके लिए बढ़िया रहेगी। और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको लेकर चल रहे हैं जम्मू। यहाँ स्थित है भगवान शिव को समर्पित प्राचीन शिव खोड़ी धाम। शिव खोड़ी धाम वास्तव में एक प्राचीन गुफा है जिसे भगवान शिव का मंदिर जिसमें भगवान शिव का मंदिर बना हुआ है। मान्यता है कि ये वही स्थान है जहाँ भस्मासुर भस्म हुआ था। यहाँ भगवान शिव का अर्धनारीश्वर रूप विराजमान है। यहाँ पूरे शिव परिवार के दर्शन होते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि यहाँ तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास है और आकर दर्शन करने पर स्वर्ग के द्वार खुल जाते हैं, क्योंकि इस गुफा का एक रास्ता सीधा स्वर्गलोक को जाता है। यहाँ बने शिवलिंग की ऊंचाई लगभग साढ़े तीन फीट है। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे अंगूठे के बाद वाली दो उंगलियों के बराबर होने के बारे में। जिस किसी के अंगूठे के बाद वाली दोनों उंगलियां ऊंचाई में बराबर होती हैं जबकि शेष उंगलियां छोटी होती हैं, ऐसी बनावट वाले व्यक्ति कठोर परिश्रम करने वाले होते हैं और अपने परिश्रम के बल पर ही ये अपने कार्यों में सफलता प्राप्त करते हैं। साथ ही समाज में और जिस क्षेत्र में भी ये आगे बढ़ते हैं वहाँ सम्मान के पात्र होते हैं। बाहर की जिम्मेदारियों के साथ साथ घर की जिम्मेदारियों का भी ख्याल रखना इन्हें अच्छे से आता है। सामुद्रिक शास्त्र में थी चर्चा अंगूठे के बाद वाली दो उंगलियों के बराबर होने के बारे में। और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज इकतीस मई को ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है। अष्टमी तिथि में नारियल या नारियल से बनी चीज़ों का इस्तेमाल करना निषिद्ध है। अष्टमी तिथि आज सुबह नौ बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद नौवीं तिथि लग जाएगी जो कि कल शाम सात बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगी। नौवीं तिथि में लौकी का सेवन करना निषिद्ध है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते मैं आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ the day का। आज भगवान गणेश के दर्शन करें, सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। और अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें W W W dot India T V dot in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें double nine seven one triple zero two two six. Bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।